हेलो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद करता हूँ सब अच्छे होंगे वैलकम बेक तू आबर चैनल शार्फियर बेसिक आज आपका दोस्त फिर से जुड़ गया है आपके साथ एक इंटरस्टिंग टॉपिक के साथ तो चलिए बात करते हैं बिना टाइम गवाई उस टॉपिक के बारे में तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है SBI के उपर वाट इस यूनो कैश यूनो आप का तो आपने नाम सुना ही होगा सबने आज उसी के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे यूनो कैश के बारे में कि यूनो आप तो आपको पता है क्या होता है अब बात करेंगे क्या होता है तो चलिए बात कर लेते हैं जैसे कि ये SBI की website है इसके उपर लिखा हुआ है कि जो यूनो कैश का जो introduction है वो कब आया है कब launch हुआ है वो 163219 को launch हुआ है यूनो कैश क्या है एक feature है जो यूनो एप में मिलता है आपको ये क्या करता है कोई भी account holder जैसे कोई SBI का account holder है कोई तो वो क्या करता है अपना पैसा withdrawal करवा सकता है किसी भी ATM से और कोई भी SBI merchant POS terminal और customer service point इसे भी आप अपना पैसा withdrawal करवा सकते हैं बिना किसी physical card को use किये या कोई भी physical withdrawal slip के आप यूनो कैश के थूँ अपना cash withdrawal करवा सकते हैं यह है यूनो कैश अगर हम simply बात करें तो यूनो कैश जो है कैसे आप use कर सकते हैं उसके लिए आपको login करना पड़ेगा यूनो platform के उपर यूनो app के थूँ और उसके बाद आपको यूनो कैश का feature जो मिला है वह आपको यूज करना पड़ेगा उसमें आप अगर यूज करते हो तो उसमें आपको एक reference number generate करके दिया जाएगा और एक dynamic pin आप बनाओगे उसके लिए cash withdrawal के लिए जो की आपको cash withdrawal करने में help करेगी उसके बाद लिखा है कि customer can then use the same to complete the transaction और यह दोनों ही चीज आप use करोगे अपनी transaction को complete करने के लिए पैसा withdrawal करने के लिए जो की आपको इन सब channel के उपर आप पैसा निकाल सकते है channel in the sense की माधियम कौन कौन से हैं जिसके थूँ आप एक तो reference number plus dynamic pin को use करके कौन कौन से माधियम से आप पैसा निकाल सकते हो ATM, POS terminal and CSP तो इसके थूँ आप पैसा निकाल सकते हो यह है you know cash जो की you know app में आपको एक feature के तोर पे दिया गया है उससे आप cash less cash निकाल सकते हो जैसे आप card use करके पैसा निकालते हैं वो तो सब जानते ही हैं तो card को बिना use किये के पैसा निकालना वो आप you know cash के through कर सकते हो जो की SBI you know app का एक feature है उसके बाद अगर हम एक इसका इसके plus point देख लें तो वो को कौन कौन से हैं transaction limit अगर हम बात करें feature में तो यह convenient है मतलब you know cash से आप conveniently पैसा निकाल सकते हो easy way में पैसा निकाल सकते हो और customer to withdraw cash from ATM ATM से पैसा निकाल सकते है POS और CSP even they forgot their wallet at home अगर आपका purse आप घर छुट गया है या फिर आप घर भूल गये हैं कही जा रहे हैं तो आप अगर अपना phone रखे हैं तो आप इस feature का use करके पैसा भी निकाल सकते हो in channels के through तो इसमें और क्या है इसमें है कि free of cost आपका पैसा होगा निकाल सकते हैं आप transaction का कोई पैसा निकाल सकते हैं और उसके बाद आप किसी भी ATM से निकाल सकते हैं किसी भी शहर में जाके आप ATM से पैसा निकाल सकते हैं कि बिलकुल कार्ड फ्री हो गया है आप कार्ड बीना यूज किये भी पैसा इस feature से निकाल सकते हैं और secure भी है ये feature अगर कई मतलब कोई भी इनसान है अगर पहली बार यूज कर रहा है तो उसके मन में ये question आता है पता नहीं ये secure है कि नहीं है तो उन्होंने दिया हुआ है कि ये secure है आप इसको use कर सकते हैं और risk free भी है जो कि card जैसे आप physical card use करते हो तो उसमें कई सारे risk रहते हैं तो वो भी risk इसमें नहीं है तो इसमें और इसके बाद उन्होंने लिखा है कि penis generated dynamically for every transaction dynamically जो है pin generate होता है इसमें हर transaction में आपको एक नया pin मिलेगा जिसके थूँ आप पैसा निकाल सकते हो बिना किसी SBI के ATM card के तो ये है Unocash जो कि बहुत ही अच्छा feature है और आप बोल सकते हो एक advanced feature है जो कि SBI customers को दिया गया है SBI की तरफ से तो आप इस feature का use कर सकते हो आपने you know app में जाके तो ये था ही आज की वीडियो hopes हो कि आपको topic अच्छा लगा होगा valuable topic है यार इसको पढ़ो आगे share करो अपने friends के साथ ताकि उनको भी थोड़ा knowledge मिल सके और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे channel को भी subscribe कर सकते हैं और वीडियो को share भी कर सकते हैं वीडियो को like भी कर सकते हैं तो मिलते हैं आगे आने वाली वीडियो में तब तक के लिए thank you very much हुआ हुआ है